So hey guys crazy gamer is back another exciting video. और गाइस आज के गेम प्ले वीडियो को आप लोग पूरा देखते रहो, क्योंकि भाई आज का गेम प्ले जो है ना इतना ज़्यादा तवाईदार होने वाला है ना, मैं क्या ही बताऊं। फिलहाल की बात करें तो हम लोग आते हैं भैया मिलिट्री बेस में, और आजकल डेली मिलिट्री बेस ही आ रहे हैं, क्योंकि भैया प्लेन पाथ यहीं से मिल रहा है हमको और यहीं पे ज़्यादा बंदे मिलते हैं, इसलिए हम लोग को यहाँ कूदना पड़ता है। अब पीछे की तरफ दो टीम उतरी है और सामने की तरफ एक बंदा उतरा है, तो सबसे पहले सामने वाले बंदे को पेलेंगे, उसके लिए गन ढूंढनी पड़ी यार, तो फटाफट गन ढूंढते हैं।
बहुत सही।
अब यहाँ पे मैं थॉमसन लेके इस बंदे के ऊपर सीधा रश कर देता हूँ और इस बंदे से मुझे मिल जाते हैं डीपी और एम फोर। और भाई अब जो आगे वाले बंदे हैं ना उन पे रश करेंगे, सबसे पहले रीलोड करते हैं। और हाँ गाइस, ये वाली डीपी की स्किन भैया अभी तक किस किस को मिली है मुझे comment करके जरूर बताना। अगर आप लोगों ने अभी तक ये वाली डीपी की स्किन नहीं ली तो भैया क्या कर रहे हो, फटाफट डायमंड टेयर पे पहुंचो और डीपी की स्किन ले लो भैया, एक नंबर स्किन है।
और किलना थोड़ा आगे
अब ये वाली जगह सिर्फ और सिर्फ दो ही बंदे रहते तो मैं इन दोनों बंदों की पेटी बना देता हूँ, लेकिन भैया अभी पीछे की तरफ एक पूरी की पूरी टीम है I think so, क्योंकि वहाँ पे अभी फाइट हो रही है, तो भाई चल के चेक करते हैं आगे की तरफ भी।
जल्दी जल्दी
Watch out! Watch out!
आओ
अब सामने वाली टीम में से मुझे एक बंदा मिल जाता है जिसको कि मैं नॉक कर देता हूँ, और मुझे पता है ये बंदा नॉक हुआ है तो भैया इसके टीममेट आसपास में ही कहीं होंगे, तो भाई चल के चेक करते हैं। लेकिन वहाँ पे जो सीन होंगे ना बस वो देखना आप।
चलो चलो चलो। उसको फिनिश नहीं करूँगा, उसका बंदा कहाँ पर है? ऊपर चढ़ के देखता हूँ कोई आया आसपास।
अब जिस बंदे को मैंने नॉक किया था उसका किल तो मेरे को नहीं मिला है अभी तक, क्योंकि उसको मैंने फिनिश नहीं किया। लेकिन इतने मैं ऊपर की तरफ बंदे को चेक करने के लिए आता हूँ तो मुझे ये बंदा नॉक दिखाई दे जाता है, और पता नहीं इस बंदे को भाई किसने नॉक किया था, लेकिन भैया जी ने दिमाग बहुत सही लगाया था। नॉक होने के बाद इन भैया जी ने अपनी पेटी के पास जो है फ्यूल रख दिया था ताकि भैया हमारी पेटी बन जाए। जैसे इस बंदे को कोई फिनिश करना है, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है हमारे साथ। और ये बंदे को फटाफट फिनिश करते और फिर निकलेंगे यहाँ से, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि अब इसके टीममेट इसको बचाने आएंगे। अब मिलिट्री से निकलने के बाद मैं सीधा आ जाता हूँ नोवो की तरफ में, क्योंकि प्लेन पाथ में भैया नोवो भी था। और यहाँ पे मैं जैसे ही आता हूँ तो सबसे पहले अपन बोट फायरिंग करते हैं और देखते जरा बंदे हैं कि नहीं।
What?
अब यहाँ पे मैं जैसे ही एम फोर से बोट फायर करता हूँ, इतने मेरे को सामने की तरफ से भैया बाइजन के साउंड आते हैं, इसका मतलब बंदे तो है यहाँ पे, तो भाई चल के चेक करते हैं सबसे पहले उस बंदे को।
ज़्यादा क्लोज है।
अब मैं जा रहा था बाइजन वाले बंदे को चेक करने के लिए, लेकिन इतने मेरे को ये छोटू दिख जाता है जिसको कि मैं नॉक कर देता हूँ। और ये बंदा नॉक हुआ है तो इसका मतलब इसके टीममेट इसको बचाने के लिए आएंगे, इसलिए मैं इस बंदे को फिनिश नहीं करता हूँ और काफ़ी देर तक वेट करता हूँ, लेकिन भैया इसके कोई भी बंदे नहीं आते हैं। और तभी सामने की तरफ से एक बाइजन फिर से चलती है, तो भाई चल के चेक करते हैं जरा उस बंदे को। सबसे पहले इसको फिनिश करते हैं।
बंदे। देख के। ओ भाई साहब पेटी।
और भाई पहले मेरे को लग रहा था कि सिर्फ और सिर्फ एक ही बंदा होगा बाइजन वाला, लेकिन भाई यहाँ पे तो एक और बंदा रहता है, इसका मतलब यहाँ पे तीन बंदे थे टोटल। और इसी के साथ इस वाली स्क्वाड की यहाँ पे मैं पेटी बना देता हूँ। तो भाई फटाफट यहाँ से निकलते हैं जरा। अब यहाँ पे एक आध बोट को मार के हम लोग जा रहे थे भैया आगे की तरफ, लेकिन इतने में हम लोग को एक किल मैसेज देखने को मिलता है जो कि बोट के नाम से है। और भाई इस बंदे को तो हम याद रखना, क्योंकि इस बंदे से अभी जस्ट हमारा सामना होने वाला है और इस बंदे ने अभी पूरी की पूरी एक स्क्वाड को वन we four किया है। तो क्या लगता है गाइस इस बंदे को मैं मार पाऊंगा? बस देखते रहो वीडियो तुम। अब नोबो से निकलने के बाद मैं सीधा आ जाता हूँ मिल्टा की तरफ में, और यहाँ पे मैं जैसे ही आता हूँ तो पहले मेरे को कोई भी बंदा स्पॉट नहीं होता एक गाड़ी के अलावा, क्योंकि मेरे को सामने की तरफ एक गाड़ी स्पॉट हुई तो मेरे को लग रहा था कि यहाँ पे भाई बंदे तो होंगे, वो गाड़ी स्पॉन तो रहती नहीं ऐसी। और वो देखो ठुकी ठुकाई पड़ी है, तो इसका मतलब बंदे तो है। और यहाँ पे मैं जैसे ही आता हूँ इतने मेरे को सामने की तरफ से भी अब फुटस्टेप भी आने लगते हैं, और बस देखते जाओ यहाँ पे अब क्या ही सीन होंगे।
पहाड़ के ऊपर पहाड़ के ऊपर दो दो तीन बंदे।
Watch out!
पहाड़ के ऊपर क्रेजी।
Watch out!
दो बंदे देखे मैंने पहाड़ के। एक और है। ऊपर ऊपर तेरा।
Marked a location.
पूरा बंदा। जरा नेट लो।
भाई साहब मेरा हेल्थ देखो।
और भाई जरा इस बंदे का नाम ध्यान से पढ़ो और पीछे करके वीडियो देखो तो गाइस यही वो बंदा रहता है जिसने कि अभी यहीं पे भाई वन बी फोर किया है और गाड़ी वो रही लेफ्ट में एक फूटी फुटाई। अब यहाँ पे देखो इस वाली टीम की तो हम लोग आराम से पेटी बना देते हैं और यहाँ पे एक आध बोट आता तो उसकी भी पेटी बना देते हैं। और मैं जा रहा था भैया पीछे की तरफ बग्गी लेने के लिए, लेकिन इतने में यहाँ पे जो मेरे साथ होगा ना बस वो देखते जाओ तुम। अब यहाँ पे मैं जैसे ही आता हूँ तो ड्राइव वाला बटन दबाता हूँ, लेकिन भाई कुछ काम ही नहीं कर रहा था। इतने में ये वाला ऑप्शन आ जाता है तो मैं वाईफाई चेक करता हूँ कि वाईफाई तो बंद नहीं हो गया, लेकिन भैया वाईफाई बंद ही नहीं रहता, वाईफाई तो कनेक्ट रहता है लेकिन नेट नहीं चल रहा है। और यहाँ पे मैं समझ जाता हूँ भैया मेरे वाईफाई पे कुछ ना कुछ तो नशे हुए हैं, तो फटाफट अपने फ़ोन का हॉटस्पॉट खोलता हूँ और भाई कनेक्ट करता हूँ और फिर निकलते फिर यहाँ से भाई। अब मिल्टा से निकलने के बाद मैं जाता हूँ नोवो वाले ब्रिज पे बंदे को चेक करने के लिए, लेकिन मेरे को कोई भी बंदा वहाँ पे स्पॉट नहीं होता। उसके बाद हम लोग फिर से यहाँ पे आते हैं जोन के बाहर बंदों को चेक करने के लिए, और इतने में हम लोग को सामने की तरफ भैया बंदे भी स्पॉट हो जाते हैं और बस देखते जाओ अब।
बहुत है मुझे।
और ये बचा रहता है इस टीम का लास्ट बंदा जो कि भैया हम लोग को छोड़ के जोन में जाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन मेरे टीममेट ने इस बग्गी का टायर ही फोड़ दिया था, तो ये बंदा जोन में जा ही नहीं पाया। मतलब तुम्हारी वजह से तो हम जोन के बाहर आए हैं और तुम हमें ही छोड़ के जोन के अंदर जा रहे हो, ऐसा थोड़ी ना होता है। अब ये वाली जगह से निकलने के बाद हम लोग सीधा आ जाते हैं जोन के अंदर, और यहाँ पे मैं जैसे ही आता हूँ इतने मेरे टीममेट से मैं बोलता हूँ कि ये बीच में है बिल्कुल जोन के जगह, तो यहाँ पे बंदे हंड्रेड परसेंट आएंगे। और यहाँ पे हम लोग काफ़ी देर तक वेट करते हैं, इतने में यहाँ पे एक पूरी की पूरी टीम आ जाएगी। और भाई वो जो टीम थी ना इतना सही खेल रही थी, तुम बस देखते जाओ मेरे टीममेट के नशे देखना और कॉन्फिडेंस नहीं ओवर कॉन्फिडेंस देखना। मेरा टीममेट बोलेगा कि भाई सामने वाले बंदे को तो मैं ईजिली नोक कर दूंगा और भाई खुद ही नोक हो जाएगा, बस देखते जाओ। और फिर वो बंदे मेरे ऊपर रश करेंगे।
Marked an airdrop.
ठीक है। ऑम है उस पे। एक को तो मैं नॉक कर सकता हूँ इजीली।
अब यहाँ पे अगर आप लोग मेरे टीममेट के बारे में कुछ बोलना चाहते हो तो भैया comment सेक्शन बिल्कुल खाली पड़ा है, आप लोग लिख सकते हो जो आपकी मर्जी है। अब यहाँ पे तो मेरे टीममेट की चोट देख रहे हो, मतलब मेरे टीममेट ने क्या बोला कि सामने की तरफ भैया एक बंदा दिख रहा है, मैं उसको ईजिली जा, जा सकता हूँ, लेकिन मैं ले तो मैं भी जा सकता हूँ, लेकिन सामने की तरफ है तीन बंदे और तुम मार भी सकते हो तो एक बंदे को मार सकते हो ना, दो बंदे तो मुँह देखेंगे नहीं, वो भी मारेंगे ना भैया, थोड़ा सा दिमाग का इस्तेमाल तो करो। अब खैर जो भी हो, यहाँ पे मेरे टीममेट को मैं फटाफट रिवाइव देता हूँ, लेकिन इतने भैया वो बंदे हम लोग के ऊपर रश कर देते हैं तो मैं अपने टीममेट को रिवाइव नहीं दे पाता हूँ और बस देखते जाओ। अब यहाँ पे मैं एक बंदे को नॉक कर देता हूँ इस टीम के, और अब बच चुका है इस वाले टीम का एक बंदा जो कि हमारे ही कमरे में है, और इस टीम का जो एक बंदा है वो रिज के पास है जो कि भैया इन लोगों को कवर दे रहा है। और मुझे पता था ये बंदा मेरे ऊपर रश नहीं करेगा क्योंकि एक बंदा जो है इनका बहुत दूर है और दो बंदे यहाँ पे है जिनमें से कि एक बंदा नॉक है और एक बंदा उसको रिवाइव दे रहा है। अब यहाँ पे मैंने जैसे अपने टीममेट को रिवाइव दिया तो नीचे कूदा मैं और बस देखते जाओ।
앞에 적이 있어.
अब यहाँ पे मैं नीचे कूद के इन बंदों के ऊपर रश तो करता हूँ और वो जो बंदा था वो फिर से रिवाइव हो गया था और उस बंदे को फिर से मैंने नॉक कर दिया था, लेकिन मेरे एम असिस्ट के कारण मेरी जो भी गोली थी ना वो नॉक वाले बंदे के ऊपर चली गई, इसलिए यहाँ पे मैं नॉक हो गया। लेकिन अब यहाँ पे दो बंदे नॉक है और अब बच चुका है सिर्फ और सिर्फ इस टीम का लास्ट बंदा जो कि भैया हम लोग के ऊपर रश कर रहा है ऊपर की तरफ से। तो बस देखते जाओ इसको कैसे पहलते हैं।
Watch out.
और भाई फाइनली इस लास्ट बंदे के साथ में इस वाली स्क्वाड की हम लोग यहाँ पे पेटी बना देते हैं। तो गाइस आपको ये वाला क्लच कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताना, अगर अच्छा लगा हो तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो और इस चैनल पे आप लोग नए हो तो भाई सब्सक्राइब भी कर सकते हो। अब जब इन बंदों ने मेरे को नॉक किया था तो मैं रिवाइव होकर ऊपर की तरफ गया था जैसे हीलिंग करने के लिए, तो मेरे टीममेट ने बोला था कि भाई सामने वाले पहाड़ पर भी एक बंदा आ चुका है, तो भाई जरा चल के चेक करते हो उस बंदे को।
ले लेना मेरे से। यहाँ पर है। लेटा हुआ यार।
Marked a location.
और भाई ये कोई बॉट नहीं है, ये बिल्कुल रियल बंदा है, फ्लैग देख लो इसका। और ये भाई साहब यहाँ पे लेट के बॉट फायर कर रहे थे ताकि बॉट समझ के कोई यहाँ पे एक अकेला बंदा है और ये बंदा यहाँ पे उसकी पेटी बना दे, लेकिन भैया जी की हम लोगों ने यहाँ पे पेटी बना दी है। और अब बच चुका है लास्ट बंदा, और वो लास्ट बंदा भी हम लोग को काफ़ी ईजिली स्पॉट हो जाएगा, लेकिन भाई ने हम लोग को मारने के लिए बहुत सही दिमाग लगाया था।
एक ही जगह के पे फायर।
Marked a location.
अब यहाँ पे ये बंदा मेरे को स्पॉट नहीं हुआ था, मेरे को लग रहा था कि भाई सेक में कोई बंदा बैठा है, लेकिन उसको मैं जैसे ही चेक करता हूँ तो मेरे को कोई भी बंदा स्पॉट नहीं होता है। इतने मेरे को मोली खींचने की आवाज़ आती है तो मैं समझ जाता हूँ भैया आसपास में ही हमारे कोई बंदा बैठा पड़ा है या फिर लेटा पड़ा है, और यहाँ पे मेरे को ये बंदा स्पॉट हो जाता है। तो गाइस आप लोग को ये वाला गेम प्ले कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताना। अगर अच्छा लगा हो तो भाई फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। गाइस मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में यार, सब तक के लिए thanks for watching.